नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Ranchi में जुआ के अड्डे पर छापेमारी, चौदह पुलिसकर्मी समेत 20 गिरफ्तार। राजधानी Ranchi में गोंदा थाना पुलिस ने मिसिर गोंदा में छापेमारी कर जुआ खेलने के आरोप में चौदह पुलिसकर्मी समेत 20 लोगों को गिरफ्तार किया है। सभी से गोंदा थाना में पूछताछ की जा रही है। एसएसपी चंदन सिन्हा जुआ के खिलाफ लगातार अभियान चला रहे हैं। एसएसपी को सूचना मिली थी कि मिसिर गोंदा में बड़े पैमाने पर जुए का खेल चल रहा है। एसएसपी ने एक टीम का गठन किया और छापेमारी करने का आदेश दिया। बता दें, टीम जब मिसिर गोंदा इलाके में छापेमारी करने पहुंची तो जुआ खेल रहे पुलिसकर्मियों को कोई फर्क नहीं पड़ा। छापेमारी करने गई टीम के साथ पुलिसकर्मी उलझ भी गए। इसके बाद कार्रवाई करते हुए सभी आरोपितों को गिरफ्तार कर थाना ले जाया गया। पुलिस ने आरोपितों के पास से साढ़े तीन लाख रुपए और आठ बंडल ताश बरामद किया है। सभी आरोपितों को सोमवार की सुबह जेल भेजा जाएगा। गिरफ्तार होने के बाद आरोपितों ने कई जगहों से पैरवी करवाकर बच निकलने का प्रयास किया। मिस्त्री गोंदा में प्रतिदिन जुआ का खेल होता था। चीन में फैल रही नई बीमारी से भारत अलर्ट। चीन में निमोनिया के बढ़ते मामलों ने भारत में भी चिंता बढ़ा दी है। इसके मद्देनजर केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सार्वजनिक स्वास्थ्य केंद्र और अस्पताल की तैयारियों के उपयोग की तुरंत समीक्षा करने की सलाह दी है। स्वास्थ्य मंत्रालय हालात पर करीबी से नजर रख रहा है, जिससे संकेत मिलता है कि किसी भी तरह की चिंता बढ़ाने की जरूरत नहीं है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को कोविड 19 के संदर्भ में संशोधित निगरानी रणनीति के लिए परिचालन दिशा निर्देश लागू करने के लिए कहा। Jharkhand राज्य कर्मचारी महासंघ की नई कार्य समिति गठित। Jharkhand राज्य कर्मचारी महासंघ की नई कार्य समिति गठित की गई है, जिसमें सर्वसम्मति से देवेंद्र प्रसाद सिंह को महासंघ का मुख्य संरक्षक बनाया गया। साथ ही कई अन्य पदों के लिए भी संगठन में कर्मचारियों का चयन किया गया। बता दें, नवनियुक्त महासंघ के पदाधिकारियों ने कर्मचारियों के हित में आवाज बुलंद करने का फैसला लिया है। नई कार्य समिति गठन के साथ ही Jharkhand राज्य कर्मचारी महासंघ का दो दिवसीय राज्य सम्मेलन संपन्न हो गया। रविवार को राज्य सम्मेलन के दूसरे दिन राजधानी Ranchi की कमल किशोर यादव सभागार पुलिस क्लब में Jharkhand राज्य कर्मचारी महासंघ के राज्य सम्मेलन के दूसरे सत्र में All India Federation Trade Union के राज्य अध्यक्ष सिया शरण शर्मा ने कहा है कि वर्तमान समय में सरकार के कर्मचारी विरोधी नीतियों से कर्मचारी कराह रहे हैं। उन्होंने सभी कर्मचारी संगठनों से एकजुट होकर आंदोलन करने का आह्वान किया। इसके उपरांत महासचिव के प्रतिवेदन पर विस्तार से चर्चा की गई और मांगों को पूरा करने की बात कही गई है।
Ranchi में किसान और मजदूर नेताओं का प्रदर्शन, राजभवन के समक्ष धरना। Ranchi में किसान और मजदूर नेताओं का प्रदर्शन हो रहा है। विभिन्न मांगों को लेकर अपने तीन दिवसीय आंदोलन की शुरुआत उन्होंने राजभवन के समक्ष धरना देकर की है। बता दें, राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम के तहत किसान संगठनों एवं मजदूर संगठनों की तरफ से आयोजित तीन दिवसीय महापड़ाव शुरू हो गया है। इसको लेकर Ranchi में भी राजभवन के सामने केंद्र सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया। तीन दिवसीय देशव्यापी कार्यक्रम का नेतृत्व कर रहे Jharkhand सीपीआई की ओर से पार्टी के वरिष्ठ नेता सह पूर्व सांसद मेहता ने कहा है कि 26 नवंबर के दिन ही देश को संविधान पर चलने की शपथ ली गई थी, लेकिन आज़ादी के बाद भाजपा की सरकार कुछ उद्योगपतियों की सरकार हो गई है। अंबानी, अडानी जैसे उद्योगपतियों को सिर्फ सरकारी योजनाओं का लाभ पहुंचाया जा रहा है। Jharkhand में मना संविधान दिवस, स्कूली बच्चों को किया गया जागरूक। Jharkhand में रविवार को संविधान दिवस मनाया गया। Jharkhand विधानसभा, Ranchi जिला विधिक सेवा प्राधिकार, मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी का कार्यालय, Ranchi के कांग्रेस भवन एवं पुलिस मुख्यालय, आजसू पार्टी समेत अन्य संस्थानों में संविधान की प्रस्तावना का पाठ किया गया और लोगों ने शपथ ली। इस मौके पर स्कूल के बच्चों को भी जागरूक किया गया। बता दें, संविधान दिवस के अवसर पर Jharkhand विधानसभा में रविवार को संविधान की प्रस्तावना का पाठ Jharkhand विधानसभा के प्रभारी सचिव सैयद जावेद हैदर के नेतृत्व में किया गया। इस अवसर पर विधानसभा के पदाधिकारी और कर्मचारी भी उपस्थित रहे। वहीं झालसा के तत्वाधान में व Ranchi जिला विधिक सेवा प्राधिकार के न्यायायुक्त सह अध्यक्ष के निर्देश पर संविधान दिवस के अवसर पर सभी ब्लॉक एवं लीगल एंड क्लिनिक में संविधान दिवस मनाया गया। कॉल गर्ल का शौक जेब पर पड़ रहा भारी। एस्कॉर्ट सर्विस के नाम पर पिछले पाँच सालों में 150 से अधिक युवा जेल जा चुके हैं। दर्जनों छापेमारी हो चुकी है। ऑन डिमांड कॉल गर्ल के चक्कर में हजारों लोग फंसकर अपनी गाढ़ी कमाई और इज्जत दोनों लुटा चुके हैं। बावजूद इसके लोग हैं कि इसके पीछे भाग ही जा रहे हैं। हजारीबाग में भी ऐसे लोगों की कमी नहीं है जो सब जानते हुए भी लगातार फंसते जा रहे हैं। बता दें, इनमें अधेड़ तो अधेड़ सत्तर साल के वृद्ध भी शामिल हैं। यह खुलासा एक बार फिर मुफस्सिल थाना व बरकट्टा थाना के पुलिस ने छापेमारी में हुई है। मुफस्सिल थाना पुलिस ने ओरिया बाईपास के तीन साइबर ठगों को सिंपल एस्कॉर्ट सर्विस के नाम पर ठगी के आरोप में पकड़ा है। वहीं बरकट्टा थाना पुलिस ने मसी पीढ़ी से पाँच लोगों को पकड़ा है। 28 नवंबर से भरे जाएँगे इंटरमीडिएट के परीक्षा फॉर्म। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक ने इंटरमीडिएट परीक्षा 2024 के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि घोषणा कर दी है। 28 नवंबर से छात्र छात्राएँ ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। वहीं 12 दिसंबर तक बिना विलंब शुल्क के आवेदन किया जा सकेगा, जबकि 13 दिसंबर से 20 दिसंबर तक विलंब शुल्क के साथ आवेदन भरे जाएँगे। इसमें स्कूलों और कॉलेजों में पढ़ रहे नियमित, स्वतंत्र और पूर्ववर्ती छात्र छात्राएँ आवेदन कर सकेंगे। बता दें, स्कूल और कॉलेज छात्र छात्राओं का आवेदन की प्रति उपलब्ध कराएँगे। छात्र छात्राएँ उसे विधिवत भर कर स्कूल लेकर आएँगे, जहां से शिक्षक उसे ऑनलाइन करेंगे।
पलामू में नहीं लगेगा बाबा बागेश्वर का दिव्य दरबार। बागेश्वर धाम के बाबा धीरेन्द्र शास्त्री के आगमन 10 से 12 दिसंबर को पलामू में दिव्य दरबार लगाने का कार्यक्रम स्थगित हो गया है। अब धीरेन्द्र शास्त्री उर्फ बागेश्वर बाबा को पलामू में दिव्य दरबार लगाने के लिए इंतजार करना होगा। बता दें, जिला प्रशासन ने उनके कार्यक्रम आयोजन कराने के लिए प्रदूषण, वन विभाग, आपदा प्रबंधन विभाग से अनापत्ति प्रमाण पत्र प्राप्त करने की शर्त रख दी है। इसके अलावे विधि व्यवस्था का मामला भी है। बिना इन शर्त पूरा किए आयोजन की प्रशासनिक अनुमति नहीं दी जाएगी। उपायुक्त शशि रंजन का कहना है कि नदी किनारे आयोजन करने से नदी का इकोसिस्टम प्रभावित होने का खतरा है। इस कारण वन एवं पर्यावरण विभाग की अनापत्ति जरूरी है। लातेहार सड़क हादसे में एक ही परिवार की तीन लोगों की मौत। बालूमाथ Ranchi एनएच 22 मेन रोड पर चितरपुर गांव के पास रविवार को हुई दर्दनाक सड़क हादसे में एक ही परिवार के तीन लोगों की दर्दनाक मौत हो गई। जानकारी के अनुसार विजय गांझू उम्र 27 साल, पिता बुधन गांझू एवं उनकी पत्नी देवंती देवी उम्र 24 साल एवं उनका बेटा अमृत गांझू उम्र 8 साल की मौत हो गई है, जबकि विजय गांझू की छोटी बेटी अंकिता कुमारी तीन वर्ष गंभीर रूप से घायल हो गई। चाईबासा में नक्सलियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। चाईबासा पुलिस ने टोटो गोइलकेरा थाना क्षेत्र में नक्सलियों के तीन बंकर को ध्वस्त करने में बड़ी सफलता प्राप्त की है। साथ ही बंकर से नक्सलियों के सामानों को भी जब्त करने में सफलता मिली। इस संबंध में जानकारी देते हुए पुलिस अधीक्षक आशुतोष शेखर ने कहा है कि नक्सलियों के विरुद्ध चलाए जा रहे अभियान में रविवार को बड़ी सफलता हाथ लगी है। अभियान के दौरान गोइलकेरा टोंटो थाना अंतर्गत तिलाई बेरा और राजाबासा के आसपास जंगली पहाड़ी क्षेत्र में बनाए हुए तीन नक्सली बंकर को सुरक्षा बलों के द्वारा ध्वस्त कर दिया गया। वहीं नक्सली कैंप से जरूरी उपयोग के सामान एवं अन्य सामग्री बरामद की गई। साथ ही टोंटो थाना अंतर्गत ग्राम राजाबासा के समीप जंगली पहाड़ी क्षेत्र में सुरक्षा बलों को लक्षित करने के उद्देश्य से नक्सलियों द्वारा पूर्व में लगाए गए एक आईडी भी बरामद किए गए हैं। विधायक कमलेश सिंह को मिली एक्स कैटेगरी की सुरक्षा। एनसीपी के प्रदेश अध्यक्ष पूर्व मंत्री सह पलामू को हुसैनाबाद से विधायक कमलेश कुमार सिंह को सीआरपीएफ की सुरक्षा मिली है। गृह मंत्रालय के निर्देश पर कमलेश सिंह की सुरक्षा में सीआरपीएफ के जवानों को तैनात किया गया। कमलेश सिंह को गृह मंत्रालय ने एक्स कैटेगरी की सुरक्षा प्रदान किया है। दरअसल गृह मंत्रालय और सीआरपीएफ की एक टीम शनिवार को पलामू पहुंची थी। इस दौरान कमलेश कुमार सिंह के सुरक्षा व्यवस्था को लेकर समीक्षा की। टीम ने पलामू पुलिस के अधिकारियों संग बैठक कर जानकारी लिया था। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में साल में 124 दिनों की छुट्टी। राज्य के सरकारी स्कूलों में साल में 124 छुट्टियां हैं, वहीं 242 दिनों का क्लास होता है। इन छुट्टियों में बावन रविवार की छुट्टी, 12 शनिवार की छुट्टी और साथ में गर्मी की छुट्टी और अन्य पर्याप्त त्यौहार शामिल हैं। शिक्षा विभाग की ओर से जारी छुट्टियों के कैलेंडर में 60 दिनों की स्वीकृति छुट्टियां हैं। वहीं इस साल महीने के तीसरे सप्ताह के शनिवार को छुट्टियां दी जाती है।
इन 242 दिनों में सभी विद्यार्थियों का सिलेबस पूरा करवाया जाता है। Jharkhand सरकार के शिक्षा विभाग द्वारा 60 छुट्टियों की घोषणा की गई, लेकिन सभी जिलों में इन छुट्टियों को अलग दिनों में भी लिया जाता है। इसका निर्णय शिक्षक संघ द्वारा लिया जाता है। छुट्टियाँ अलग अलग एडजस्ट की जाती है, लेकिन 60 से अधिक नहीं हो सकती। जुआ खेलते पकड़े गए सीएम आवास में कार्यरत पुलिसकर्मी तो बाबूलाल मरांडी ने किया ट्वीट। Ranchi के गोंदा थाना क्षेत्र में शनिवार देर रात पुलिसकर्मी समेत अन्य लोग जुआ खेलते पकड़े गए थे। ये पुलिसकर्मी खुद भी जुआ खेल रहे थे और खेलवा भी रहे थे। इस पूरे प्रकरण में सबसे खास बात यह है कि इनमें से कुछ पुलिसकर्मी मुख्यमंत्री आवास में कार्यरत हैं और इस बात को पूरी तरह से छिपाया गया। किसी भी तरह से मामले को रफा दफा किया जा रहा है। ये बातें भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने ट्वीट कर कही है। इसके साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री Hemant सोरेन पर भी निशाना साधा। उन्होंने कहा है कि जिस राज्य का मुखिया सुबह से रात तक बस चोरी और हेराफेरी का गोरख धंधा करने में लगा हो, वहां ठीक उनके नाक के नीचे काम करने वालों को ऐसा अपराध करने का ऑक्सीजन मिलती ही रहता है। उन्होंने कहा है कि जब बॉस ही राज्य के साथ रोज जुआ खेलते हैं तो चेले क्यों पीछे हटेंगे। आपकी योजना आपके द्वार कार्यक्रम राज्यवासियों के लिए हो रहा महत्वपूर्ण साबित। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने कहा है कि आपकी योजना आपके सरकार आपके द्वार कार्यक्रम जिस मकसद से शुरू किया गया था, उसमें यह कितना प्रभावी, कारगर और सफल साबित हो रहा है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि देश के कई राज्य Jharkhand के इस मॉडल को अपनाकर गरीबों और जरूरतमंदों को इनके दरवाजे पर सरकार की सेवाओं और योजनाओं का लाभ दे रहे हैं तथा उनकी समस्याओं का समाधान कर रहे हैं। सोरेन ने पाकुड़ में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार अभियान के तीसरे चरण के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा है कि इन अभियान के पिछले दो चरणों में सरकार की आवाज़ और नजरें गांव-गांव तक पहुंची है। लाखों लोगों को इनका हक अधिकार मिला है। लुगुबुरु घंटाबाड़ी में अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म महासम्मेलन का भव्य आगाज। संतालियों के महान धर्म स्थल ललपनिया स्थित लुगुबुरु घंटाबाड़ी धोरोमगाढ़ में रविवार से दो दिवसीय तेईसवें अंतर्राष्ट्रीय संताल सरना धर्म महासम्मेलन का भव्य आगाज हो गया है। बोकारो के ललपनिया का इलाका श्रद्धालुओं से गुलजार है। लाखों की संख्या में श्रद्धालुओं का आगमन हो रहा है। असम, मणिपुर, त्रिपुरा, छत्तीसगढ़, बंगाल, बिहार के अलावा Jharkhand के dumka, जमशेदपुर, Ranchi, धनबाद, जामताड़ा, लिट्टीपाड़ा, गुमला, लातेहार, सिमडेगा आदि जिलों से श्रद्धालु पहुंच रहे हैं, जबकि नेपाल से भी श्रद्धालुओं का एक जत्था लुगुबुरु पहुंचा है। उनमें पूर्व सांसद सह नेपाल संविधान सभा के सदस्य मोहन टुडू, संथाली विकिपीडिया के संपादक शिबू मुर्मू भी शामिल हैं।
Ranchi में युवा राजद का बयान, केंद्र सरकार की उल्टी गिनती शुरू। Jharkhand युवा राष्ट्रीय जनता दल की राज्य स्तरीय बैठक में शामिल हुए पलामू के पूर्व सांसद ने कहा है कि यह भारतीय संविधान की ही ताकत है कि कामेश्वर बैठा जैसा गरीब का बेटा भी लोकसभा में जाकर समाज के उन वर्गों के लोगों की आवाज़ बनता है जो विकास की राह में पीछे छूट गए थे। वहीं Jharkhand युवा राजद के प्रदेश प्रभारी राजीव झा ने Jharkhand युवा राजद के सभी जिला अध्यक्षों और जिला प्रभारियों से लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारियों में जुट जाने का आह्वान किया। उन्होंने कहा कि लोकसभा चुनाव के साथ साथ पीएम मोदी की सरकार की भी उल्टी गिनती शुरू हो गई है। वहीं प्रदेश युवा राजद अध्यक्ष रंजन यादव ने कहा है कि हमें हर जिले में राजद को मजबूत बनाना है। जहां पार्टी खुद चुनाव लड़ेगी वहां सीधे इसका लाभ दल को मिलेगा और जहां सहयोगी लड़ेंगे वहां हमारा मजबूत संगठन भाजपा की हार सुनिश्चित करने में अहम भूमिका निभाएगा। भगवान जगन्नाथ मंदिर परिसर में चोरी मामले का खुलासा। Ranchi के प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर परिसर में चोरी मामले का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। पुलिस ने चोरी में शामिल आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही चोरी के सामान की बरामदगी भी हुई है। चोर मंदिर के पास का ही रहने वाला है। बता दें, भगवान जगन्नाथ मंदिर में चोरी करने वाला चोर आखिरकार पकड़ा गया है। धुरवा पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज से मिले साक्ष्य के आधार पर आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही चोरी के अधिकांश सामान को भी बरामद कर लिया गया। गिरफ्तार आरोपी मंदिर के पास स्थित मौसी बाड़ी का रहने वाला है। गुमला में भगवान भरोसे आदिम जनजातियां, सरकारी सुविधा सिर्फ दिखावा। गुमला जिले में 16,000 से अधिक आदिम जनजाति के लोग निवास करते हैं, परंतु उनकी जिंदगी भगवान भरोसे चल रही है। इन जनजाति के लिए सरकारी सुविधा महज दिखावा है। सरकार के सबसे नीचे के सिस्टम के कारण सरकारी योजनाएं आदिम जनजाति बहुल गांवों तक नहीं पहुंच पा रही। यही वजह है कि आज भी इन जनजाति के लोगों का जीवन जंगलों पर आश्रित है। कई गांवों में पीने के लिए स्वच्छ पानी तक नहीं है। वहीं शौच करने के लिए शौचालय व चलने के लिए सड़क नहीं है। कई गांवों में अभी तक बिजली नहीं पहुंची। अगर कहीं पोल व तार है तो बिजली आपूर्ति नहीं होती। वहीं रोजगार का साधन भी नहीं है। बॉक्साइट क्षेत्र में रहने वाले आदिम जनजाति अपनी ही जमीन पर आज मजदूरी करने को विवश हैं। एक्सप्रेस ट्रेनों में चला विशेष चेकिंग, तीन सौ उनतीस यात्री पकड़े गए। Jharkhand के डाल्टनगंज रेलवे स्टेशन से उटारी के बीच शनिवार की रात विशेष चेकिंग अभियान चलाया गया। इस दौरान लंबी दूरी की विभिन्न एक्सप्रेस ट्रेनों में टिकट जांच की गई। सीआईटी बीएम पांडे के नेतृत्व में यह विशेष चेकिंग अभियान चलाया गया। इनमें तीन सौ उनतीस यात्री बेटिकट पकड़े गए। इनसे दो लाख संतावन हजार छः सौ पंचानवे रुपये बतौर जुर्माना वसूला गया। बताया जा रहा है कि अहमदाबाद एक्सप्रेस, टाटा जम्मू तवी, शक्तिपुंज एवं पलामू एक्सप्रेस में टिकट की जांच की गई। सीआईटी बीएम पांडे ने कहा है कि ट्रेनों में लगातार विशेष चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है।
गढ़वा डीसी ने राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ की बैठक। मतदाता सूची विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम को लेकर डीसी शेखर जमुआ ने राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक की है। बैठक में जिला निर्वाचन पदाधिकारी ने सभी राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों का स्वागत करते हुए जिले भर में चल रहे मतदाता सूची विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम 2024 की विस्तृत जानकारी दी। डीसी ने बताया है कि जिले भर में 18 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के नए मतदाताओं का नाम मतदाता सूची में जोड़ने, नाम पता में सुधार करने समेत अन्य विषयों को लेकर 21 जुलाई से लेकर 21 अगस्त 2023 तक सभी बीएलओ द्वारा घर घर जाकर वेरिफिकेशन किया गया। वेरिफिकेशन के दौरान छूटे हुए मतदाताओं और दावा आपत्ति को लेकर द्वितीय भ्रमण के तहत 27 अक्टूबर से 9 दिसंबर तक जिले भर में सर्वेक्षण कार्य किया जा रहा है। Jharkhand में पहली बार कैट शो 110 बिल्लियां हुई शामिल। शहर में आपने डॉग शो देखा होगा, लेकिन पूरे Jharkhand में पहली बार मानगो स्थित होटल सीनेट में फ्लाइंग वर्ल्ड संस्था की ओर से दो दिवसीय कैट शो का आयोजन किया जा रहा है। बता दें, दो दिनों तक चलने वाले इस शो में लगभग 110 बिल्लियां शामिल हो रही है। इसमें पार्शियन, साइबेरियन, हिमालयन, इंडियन और मैकून सहित अन्य ब्रीड की कैट को शामिल किया गया। ऑर्गेनाइजर आसिफ ने बताया है कि इस शो को देखने वाले लोगों के लिए फूड स्टॉल भी लगाए गए। उन्होंने बताया है कि शनिवार को पहले दिन यहां आई सभी बिल्लियों को निःशुल्क वैक्सीनेशन व ग्रूमिंग हुआ है। जैक का डीएलएड परिणाम घोषित। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से शनिवार की देर शाम diploma in elementary education DElEd 2021-23 के परिणाम की घोषणा की गई। घोषित टॉपर लिस्ट में टॉप तीन स्थान पर जमशेदपुर के विद्यार्थियों ने कब्जा जमाया। सर्वाधिक बारह सौ अठहत्तर अंक लाकर हरप्रीत कौर स्टेट टॉपर बनी है। वहीं धीरेन्द्र कुमार बारह सौ इकसठ अंक के साथ सेकेंड टॉप पर रहे। वहीं आरती सखुजा बारह सौ इक्यावन अंक के साथ तीसरे स्थान पर रही है। तीनों जमशेदपुर के परडी स्थित बीएमएनएस इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन के हैं। बांग्लादेशी घुसपैठियों को संरक्षण दे रही Hemant सरकार बीजेपी। भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने शनिवार को प्रेस वार्ता कर कहा है कि Hemant सोरेन सरकार बांग्लादेशी घुसपैठियों को संरक्षण देकर राष्ट्र की सुरक्षा और संप्रभुता से खिलवाड़ कर रही है। प्रतुल ने कहा है कि फॉरेनर्स एक्ट 1946 और पासपोर्ट एक्ट 1920 के अंतर्गत और भारतीय संविधान के आर्टिकल विदेशी घुसपैठियों को गिरफ्तार करने और बाहर करने की जिम्मेदारी राज्य सरकार को दी गई है। इसके बावजूद राज्य सरकार इस पूरे मुद्दे पर कुंडली मारकर बैठी हुई है। इन घुसपैठियों का वह वोट बैंक के रूप में प्रयोग कर रही है। मंदिर परिसर में चल रहा था अश्लील डांस, 18 गिरफ्तार। Jharkhand के सरायकेला खरसावां जिला स्थित आदित्यपुर के मंदिर में शनिवार देर रात शर्मनाक घटना सामने आई है। आरआईटी थाना क्षेत्र के राम मंदिर परिसर के एक कमरे में अश्लील डांस चल रहा था, जिसकी सूचना मिलने पर पुलिस ने छापेमारी कर छह डांसर व एक दर्जन युवक को हिरासत में ले लिया है। मिली जानकारी के अनुसार यहां डांस स्थानीय पूजा कमेटी के सदस्य ही करवा रहे थे।
आकांक्षा प्रवेश परीक्षा तीन मार्च को। तीन मार्च 2024 को आकांक्षा की प्रवेश परीक्षा होगी। मैट्रिक परीक्षा के लिए निर्धारित परीक्षा केंद्रों पर नौ बजकर पैंतालीस मिनट से एक बजे तक यह परीक्षा ली जाएगी। आकांक्षा की प्रवेश परीक्षा के लिए 30 नवंबर से 23 दिसंबर तक आवेदन भरे जाएंगे। छात्र छात्राएं 25 जनवरी से इसका प्रवेश पत्र भी डाउनलोड कर सकेंगे। बता दें, आकांक्षा में इंजीनियरिंग, मेडिकल और क्लैट की निःशुल्क तैयारी कराई जाती है। इंजीनियरिंग के लिए भौतिकी, गणित, रसायन शास्त्र और मेंटल एबिलिटी टेस्ट, वहीं मेडिकल के लिए भौतिकी, जीव विज्ञान, रसायन शास्त्र और मेंटल एबिलिटी टेस्ट और क्लैट के लिए अंग्रेजी, जनरल नॉलेज, जनरल स्टडीज और मेंटल एबिलिटी टेस्ट की परीक्षा होगी। सभी की 40-40 अंकों की परीक्षा होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमारे व्हाट्सएप चैनल ग्रुप से अवश्य जुड़े, लिंक डिस्क्रिप्शन में।